हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल Indian Knowledgeable में आपका स्वागत है। दोस्तों, इंडियन नेवी ने रिक्वायरमेंट निकाली है 2021 के लिए, जिसमें कि बारहवीं के छात्रों को, बारहवीं के स्टूडेंट्स को बहुत ही बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों बारहवीं के बेस पे वो अपनी आगे की टेक्निकल और नॉन टेक्निकल पढ़ाई भी पूरी कर सकते हैं आईएनए में एडमिशन लेकर के, और यहाँ तक कि उसी में उन्हें जॉब भी प्रोवाइड की जाएगी। तो इस वीडियो में बने रहिए, लास्ट तक देखिए इस वीडियो को कैसा लगा प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। इंडियन नेवी रिक्वायरमेंट 2021, क्या आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के साथ कक्षा बारहवीं की परीक्षा पास की है? जेईई मेन देकर इंजीनियरिंग बीटेक एडमिशन 2021 करना चाहते हैं तो भारतीय नौसेना इंडियन नेवी आपको बेहतरीन मौका दे रही है। जी हाँ दोस्तों, इंडियन नेवी वैकेंसी निकाल रही है बारहवीं के बेस पे। आप केरल स्थित भारतीय नौसेना का संस्था इंडियन नेवी एकेडमी से बीटेक करके सीधे नेवी में नौकरी पा सकते हैं। इंडियन नेवी ने इसके लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इसमें कितनी सीटें हैं, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, सिलेक्शन कैसे होगा, अप्लाई कैसे करना है, इन सभी सवालों के जवाब आगे इस वीडियो में दिए जा रहे हैं। Vacancy course detail, education branch पाँच पद है, एग्जीक्यूटिव और टेक्निकल ब्रांच इक्कीस पद है, कुल पदों की सीटों की संख्या है छब्बीस। जी हाँ दोस्तों, सिलेक्ट होने वाले स्टूडेंट्स को ने, इंडियन नेवल अकेडमी I N A में चार साल का बीटेक डिग्री कोर्स करने का मौका मिलेगा। यह course applied electronics and communication engineering, mechanical engineering, electronics and communication engineering streams में होगा। कोर्स पूरा होने के बाद स्टूडेंट्स को जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जेएनयू द्वारा डिग्री दी जाएगी। फिर उन्हें भारतीय नौसेना के एजुकेशन, टेक्निकल और एग्जीक्यूटिव ब्रांच में कमीशन जॉब दिया जाएगा। कैसे होगा सिलेक्शन? इस वैकेंसी कोर्स के लिए योग्य उम्मीदवारों को सिलेक्शन सर्विस सिलेक्शन बोर्ड द्वारा इंटरव्यू एसएसबी इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। कैंडिडेट्स को इंटरव्यू के लिए कॉल एनटीए द्वारा जारी उनकी जेईई मेन रैंक के आधार पर जाएगी। यह कोर्स जुलाई 2021 में शुरू होगा। कैसे करें अप्लाई? इस वैकेंसी कोर्स के लिए आपको ज्वाइन इंडियन नेवी की website join Indian navy dot com dot G O V dot in पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया उनतीस जनवरी 2021 से शुरू होगी। समय बचाने के लिए आप पहले से ही नेवी की वेबसाइट पर अपना यूजर प्रोफाइल बनाकर रख सकते हैं और ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स व डिटेल अपलोड करके सेव कर सकते हैं। आप नोटिफिकेशन में दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन करके भी अप्लाई कर सकते हैं। क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया? फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स पीसीएम के साथ मान्यता प्राप्त बोर्ड से कम से कम 70 परसेंट अंक के साथ कक्षा बारहवीं पास किया हो। इंग्लिश दसवीं बारहवीं में कम से कम 50 परसेंट कम प्राप्त किया हो। जेईई मेन 2020 परीक्षा दी, इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।